नमस्कार, मैं Dr. Manoj K. Pandey आज आपके लिए एक बहुत महत्वपूर्ण वीडियो लेकर आया हुआ हूँ। यह हमारे न सिर्फ उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाले विद्यार्थियों बल्कि उन सभी बच्चों के लिए महत्वपूर्ण होने वाली है जो किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं या फिर एग्ज़ाम को देने के लिए जाते हैं। विद्यार्थियों, हम हर वर्ष सेमेस्टर प्रणाली जब से शुरू हुई है, हर छः महीने में कोई ना कोई परीक्षा देने के लिए एग्ज़ाम हॉल में जाते हैं। उससे पहले हम किसी साइबर कैफ़े में जाकर या अपने मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप से अपना एक आवेदन पत्र भरते हैं, यानी कि अपना Examination फॉर्म हम भरते हैं। वह Examination फॉर्म भरने के लिए कुछ स्टेप्स होते हैं, कुछ उसके कदम हैं जो कि वन बाय वन हमको पूरे करने होते हैं, जिसमें आपका नाम कैसे होना है, कैपिटल में होना है, कहीं स्मॉल में होना है, विषय का सिलेक्शन किस तरह से किया जाता है, आपकी जो फोटोग्राफ उसमें लगती है वह किस प्रकार से की जाती है और आपके सिग्नेचर किस प्रकार से उसमें अटैच किए जाते हैं, यह सब आप स्वयं या किसी थर्ड पार्टी से करवाते हैं। यह करना भी एक महत्वपूर्ण कार्य है, यानी कि अगर आपका फॉर्म गलत भर गया तो आपका एनरोलमेंट नंबर जनरेट नहीं होता है। किसी भी यूनिवर्सिटी में, किसी भी इंस्टीट्यूशंस में, हायर एजुकेशन में जब हम कोई फॉर्म आवेदन भरते हैं, कोई परीक्षा या कोई विषय का चुनाव करते हैं, कोई कोर्स करते हैं, तब हमारे लिए यह आवश्यक बन जाता है कि फॉर्म बिल्कुल ही बढ़िया तरीके से भरा जाए। अगर उसमें गलती हुई तो समझ लें कि आगे को यदि तीन साल का कोर्स है तो उसमें तीन के तीन साल परेशानी बनी रहेगी, या फिर आप उसको आने वाले कुछ दिनों के अंदर, कुछ महीनों के अंदर यूनिवर्सिटी से संपर्क करके उसको सुधार करवाएँगे। चलिए मानते हैं कि आप लोगों ने फॉर्म ठीक-ठाक भर दिया, बिल्कुल बढ़िया भर दिया, आप वेबसाइट में जाके अपनी डिटेल देख पा रहे हैं। आप एक दिन Examination के दिन आ गया है जब आपको परीक्षा देनी होती है। परीक्षा देने के लिए एडमिट कार्ड जो होता है, हॉल टिकट जिसको हम कहते हैं, वो भी आपने निकाल लिया है। चलिए जी, ये आपके हाथ में एडमिट कार्ड है और ये है Examination की डेट आ गई। अब आप हॉल के अंदर घुस गए, अपना रोल नंबर देखा, एनरोलमेंट नंबर देखा और आप बैठ गए कक्षा में। आप बैठ गए कक्षा में, कुर्सी में बैठ गए हैं। आपके सामने एक कॉपी आई है, that is called answer sheet, और आपके पास एक पेपर आया है, पेपर। दो चीजें आपके पास है, एक पेपर और एक आंसर शीट। आज जो विषय आपके सामने मैं लेकर आया हुआ हूं वह शुरू होता है यहां से कि वो Examination का जो पेपर है वह, उसमें लिखी चीज़ है, और जो Examination की कॉपी आंसर शीट है वह, उन दोनों को आपने किस तरह से भरना है, किस तरह से आंसर देने हैं आपने, किस तरह से सवाल को समझना और पढ़ना है, जिससे कि आप 100 में से 90 या 80 प्रतिशत से ऊपर आसानी से प्राप्त कर सकें। क्योंकि बच्चों, हमारे लिए न सिर्फ एग्जाम हॉल में जाना या फिर कुछ भी लिखकर चले आना बिल्कुल सही नहीं है, क्योंकि जितनी तैयारियां या जितना समय आप किसी फॉर्म को भरने में लगाते हैं या फिर छः महीने बाद एग्जाम में जाते हैं एग्जाम हॉल में, उससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण बन जाता है वह दिन जब आपका रिजल्ट यूनिवर्सिटी अपलोड कर कर आपको भेजती है, या आप जिस दिन अपना रिजल्ट देखते हैं मोबाइल में डाउनलोड करके रिजल्ट प्रिंट होके आता है। ये देखिए आपका नाम, एनरोलमेंट, और नीचे लिखा है इस विषय में इतने नंबर, इस विषय में इतने नंबर, इस विषय में कई बच्चे एब्सेंट होते हैं, वहां पर एब्सेंट ए बी लिखा, या कोई बच्चे का not clear N C. देखिए कोई बच्चा तीन विषयों में सब में 75, 80, 85 लाया हुआ है, ओवरऑल परसेंटेज उसकी 80 प्लस बन गई है, तो चेहरे पर खुशी झलकेगी। या कोई बच्चा Examination के दिन कहीं घूमने चला गया, चार पेपर थे, तीन दिए, एक नहीं दिए, तो रिजल्ट में क्या आएगा, not complete, NC. तो जरा सा उसने मैनेज नहीं किया, अगर वो पेपर दे लेता तो उसका रिजल्ट आ जाता, उसके छह महीने बच जाते। उसके बाद बैग भरना या नेक्स्ट सेमेस्टर में आवेदन करना, those are different things. Here we are going to discuss about how to write good answers and the type, the way, the format of answers we write in examinations. Today, dear all, this session is going to be very important for you all, those who are pursuing different courses from any university, especially Uttarakhand Open University, right? So today, आज हम लोग बहुत महत्वपूर्ण विषय में सबसे पहले चर्चा करेंगे कौन-कौन सी गलतियां हैं जो आप या कोई बच्चा कर जाता है Examination हॉल के अंदर जाने के बाद, बैठने के बाद। देखिएगा, पहली गलती वह होती है जब आपको एक आंसर शीट मिलती है, आंसर कॉपी मिलती है, वह 30-32 पेज की हो सकती है। उसका पहला पन्ना जो होता है उसमें आपकी बेसिक डिटेल्स पूछी जाती है। वो डिटेल क्या होती है, खास तौर पर आपका एक एनरोलमेंट नंबर, दूसरा आपका रोल नंबर, बस उसके नीचे आप कोर्स का नाम और विषय का कोड जो लिखते हैं उस पर मैं नेक्स्ट स्लाइड में बताऊंगा। अभी समझो कि पहली चीज क्या, आपका एनरोलमेंट नंबर या रोल नंबर। वह पूछता है शब्दों में भी लिखो इसको। आप जब लिखते हैं, कोई फॉर एग्जांपल मैंने दिया है, कोई किसी का रोल नंबर या enrolment number two zero two three seven six five four eight या ए बी सी डी कुछ भी है, तो वह पूछता है इसको आप वर्ड्स में लिखेंगे। तो हमने देखा है कि कई सारे बच्चे इसको क्या लिख देते हैं, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, एक लाख, दस लाख, ऐसे करोड़ में पहुंच जाते हैं कि बीस करोड़ तेईस लाख कोई गणित नहीं लगानी है। आपको left to right, left to right जो पहला वर्ड है उसको एक से लेकर नौ तक में, शून्य से लेकर नौ तक में जो है वह लिख देना है। जैसे आपके सामने स्लाइड में दिख रहा है, two is the first word, first numeric word that is starting from the left, beginning left. So you will write only two. देखिए, अच्छा इतना भी पता होना है हम लोगों को ज़्यादातर। देखिए, जब हम ट्वेल्थ पास कर जाते हैं तो बेसिक चीज़ें हमें आनी चाहिए भाई, जैसे नंबर नेम्स, ज़्यादा नहीं, नंबर नेम्स ज़्यादा नहीं, जैसे एक, दो, दो, दो में आ की मात्रा, ओ की मात्रा, दो, दो में ओ की मात्रा दो आना चाहिए, तीन, ये तो हुआ हिंदी में। अगर इंग्लिश में लिखते हैं तो वह भी बहुत आसान है, O N E one, T W O two, T H R double E three, इसी प्रकार से आगे बढ़ते रहेंगे, E I G S T eight, T N I N E nine, बस zero, Z E R O. अगर यह मालूम है तो हम अपना एनरोलमेंट नंबर ऊपर देखा क्या लिखा है, two, T W two, zero, Z E R O zero, फिर टू, इस तरह से यही लिखना है आपको। देखिए, यह कोई रॉकेट साइंस नहीं है जो अभी हमने डिस्कस की है, हमने बिल्कुल बेसिक बात पर चर्चा की है। कोई भी बच्चा जब यदि वह हायर एजुकेशन में अपने आप को एनरोल कर रहा है तो उसको या उसके फैमिली को या उसकी सोसाइटी समाज को उससे उम्मीदें बहुत होती हैं। और यदि किसी हायर एजुकेशन में एनरोल किए हुए बच्चे को यह अपने आंसर शीट का फ्रंट पेज भी ठीक से नहीं भरना आता है तो आप खुद सोचिए कितना बड़ा सवालिया निशान आपके लिए और चिंताजनक विषय बनता है। तो आज आप सबसे पहले चेक करेंगे अपने आप को। मैं सबके लिए नहीं बोल रहा हूं, आज का विषय छोटा है, बहुत ही बेसिक है। आप में से ज्यादातर बच्चे बहुत अच्छा लिखते हैं, या उन बच्चों के लिए है जिन लोगों को यह अंदाजा नहीं है कि किस प्रकार से एक्चुअली हमको इस नंबर नेम्स को वर्ड्स में लिखना है। ठीक है, टी डब्ल्यू टू इस अंदाज में आपको लिखना होगा। उसके बाद शुरू होता है आंसर शीट में प्रोग्राम कोड और पेपर कोड। प्रोग्राम कोड और पेपर कोड। देखिए, किसी भी यूनिवर्सिटी में अगर आप इंडिया की देखते हैं तो वहां पर बहुत प्रकार के कोर्स चलते हैं। बेसिकली जो बड़े सब्जेक्ट्स हैं, जैसे साइंस है या कॉमर्स है या ह्यूमैनिटीज के सब्जेक्ट हैं, तो हम साइंस पढ़ते हैं तो साइंस के अंदर भी कुछ विषयों का चुनाव करते हैं। साइंस पढ़ने वाला विद्यार्थी पीसीएम ले सकता है, यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, या, या कोई बच्चा ह्यूमैनिटीज में है तो वह हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस या इकोनॉमिक्स पढ़ सकता है। तो ये कॉम्बिनेशन सेट्स ऑफ प्रोग्राम्स हैं। अब आप देखेंगे कि अगर आप बीए कर रहे हैं, जिस वर्ष आप बीए में एनरोल किए हुए हैं उस यूनिवर्सिटी में, उस यूनिवर्सिटी में उस बीए के प्रोग्राम को क्या कोड दिया गया है, तो आपके सामने जो स्लाइड है उसमें लिखा है प्रोग्राम कोड, यही आपके आंसर शीट के बाहर भी लिखा होता है कि बच्चों आप क्या पढ़ाई कर रहे हो, आपने बोल दिया मैं बीए कर रहा हूँ, इनकम्प्लीट आंसर। आप इनरोल किए हुए हैं अपने आप को बीए 17 प्रोग्राम में, किसमें? BA 17 as per the university का जो कोर्स चल रहा है उसके आधार पर आप बीए 17 में, और आउट ऑफ यूनिवर्सिटी आप बीए कर रहे हैं, आप बीएससी कर रहे हैं या फिर आप कॉमर्स पढ़ रहे हैं, यही होता है। लेकिन जब आपको आंसर शीट में भरना है, इस बात का ध्यान रखेंगे जो आपके सामने स्लाइड चल रही है। नंबर टू गलती कहां पर करते हैं हम लोग? पेपर कोड लिखने में बड़ी गलती करते हैं। पेपर का कोड आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, जब आपको पेपर मिलता है तभी भरें। जब आपको कॉपी मिलती है एग्जाम शुरू होने से पंद्रह मिनट पहले उसमें बेसिक चीजें भरें, एनरोलमेंट नंबर वो सब आपको पता होना चाहिए, एडमिट कार्ड में लिखा होता है। ज्यादातर आपके एडमिट कार्ड में पेपर कोड और प्रोग्राम कोड भी लिखे होते हैं, तो उसमें देखें पेपर कोड के आगे जो भी आपका है पेपर, अगर आप बीए कर रहे हैं तो एक ही दिन हिस्ट्री, एक ही दिन हिंदी या एक ही दिन पॉलिटिकल साइंस का पेपर थोड़ी ना होगा, अलग-अलग दिन होगा ना। आज कौन सा है? बीए एच I एक सौ एक है, बीए पी एस एक सौ एक है, जो उसमें लिखा हुआ है उसको आप उस कॉलम में भर करके आगे बढ़ेंगे। ठीक, ये बहुत ध्यान रखना है आप लोगों को। ये छोटी सी गलतियां आपके लिए बड़ा चैलेंजिंग बन जाती हैं। कब? जब आपका आंसर, जब आपका रिजल्ट आता है और उसमें आता है incomplete, NC, that means you have made some errors behind. Next slide से, अच्छा दूसरी गलती हम लोगों की क्या होती है, अब, अब हमने पहला पेज भर दिया, द फ्रंट पेज आपने बहुत नीटफुल, बिना डिलीट करे, बिना इरेज करे, बिना काला करे, बिना उसको, अ, काटे पीटे साफ सुथरा आपने भर दिया। अगला पन्ना खुला आपकी कॉपी का, पहला ये पहला पन्ना खुला, आपने पेपर अच्छे से पढ़ लिया है और आपका मन करता है कि मैं किसी, उसमें सेक्शन होते हैं, सेक्शंस होते हैं किसी भी पेपर में, ज्यादातर सेक्शंस में बना हुआ है। ओपन यूनिवर्सिटी का जो पेपर पैटर्न आप देखेंगे तो उसमें सेक्शन हैं, सेक्शन ए यानी सेक्शन क, ये सेक्शन बी यानी सेक्शन ब। इसका मतलब होता है सेक्शन अ के प्रश्नों के आंसर देने के लिए आपको नंबर ऑफ वर्ड्स का सिलेक्शन अलग तरह से करना है, बी के लिए सिलेक्शन नंबर ऑफ वर्ड्स का सिलेक्शन अलग करना है, कम और ज्यादा का सिलेक्शन आपको करना है। अर्थात दोनों सेक्शंस में जो क्वेश्चंस हैं उनके नंबर अलग-अलग हैं। सेक्शन ए में एक क्वेश्चन हो सकता है 10 नंबर का होगा, बी में दूसरा क्वेश्चन 5 नंबर का, 4 नंबर का हो सकता है। तो अकॉर्डिंग टू द नंबर्स आपको जो मिल रहे हैं, जितने का है उसकी क्षमता है, उसी आधार पर आप उसकी लेंथ यानी कि उसको लिखेंगे। ऐसा ना हो कि सेक्शन ए पर आपने देखा कि 10 नंबर का और वहां आपने भर दिए 10 पन्ने और आप सोच रहे हैं कि हो गया, इसमें से सब नंबर मिल जाएंगे। नहीं, आपको पूरा सेक्शन अच्छे से पढ़ करके आगे बढ़ना है। यानी कि सिलेक्शन ऑफ वर्ड्स आपको इतना बढ़िया करना है कि according to the time, time limitation के अंदर आप पूरा पेपर बिना कोई क्वेश्चन छोड़े पूरा कर पाए। अब देखेंगे इसमें क्या गलती होती है हमसे।
पेपर में सेक्शन ए के पाँच छह क्वेश्चन है, एक दो तीन चार पाँच छह। वहीं सेक्शन बी में भी आठ क्वेश्चन है, एक दो तीन चार पाँच छह तक वहाँ भी थे, सात और आठ यहाँ हैं। अगर किसी बच्चे ने आओ देखा न ताओ क्वेश्चन नंबर फाइव आंसर लिखना शुरू कर दिया, बिना सेक्शन को आपने टॉप में यदि नहीं लिखा है टॉप में, तो कैसे हमें मालूम चलेगा, कैसे एग्जामिनर को पता चलेगा कि यह किस सेक्शन से लिया गया क्वेश्चन है। चूँकि सेक्शन बी में पांचवें क्वेश्चन की मैक्सिमम जो मार्क्स दिए जा सकते आउट ऑफ फाइव था और सेक्शन ए टेन का था। यदि एग्जामिनर यह समझ ले कि यह सेक्शन बी का क्वेश्चन है जबकि आपने सेक्शन ए का लिखा है, तो पाँच में से नंबर देगा तीन या चार या पाँच। लेकिन यदि वो क्वेश्चन गलती से सेक्शन बी समझ लेता है सेक्शन ए के क्वेश्चन को, तो वहाँ पाँच में से देगा। बहुत बड़ी गलती हो सकती है। फिफ्टी परसेंट मार्क्स में आप इच्छा करोगे कि कितने आपको मिल पाएँगे, क्योंकि आपने गलती की है, आपने सेक्शन क्लियरली नहीं लिखा है। यह देखिए आपकी स्लाइड आगे क्या कह रही है, आपको कैसे लिखना है। जब पहला पन्ना खोलते हैं, ऊपर से in the centre top of the page इधर और on the left hand side जो होती है आपने मार्जिन जो होता है उसमें आप सेक्शन या खंड अ या सेक्शन ए साफ साफ लिख दें, काली पेन से लिख दें, उसके नीचे एक अंडरलाइन कर दें, दो लाइन खींच दें। किसी को भी कैसा ही भी एग्जामिनर होगा उसको दिख जाएगा कि ये सेक्शन ए का जवाब दे रहा है बच्चा, सेक्शन ए के सवालों का जवाब दे रहा है। इससे आपको एग्जामिनर को दोनों को सहूलियत होती है। आपको समझना है कि मुझे वर्ड लिमिट कितनी है और कितने नंबर का क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहा हूँ, और similarly for the examiner also कि दस में से देने हैं या पाँच में से देने हैं। बिल्कुल चित्र साफ होना चाहिए। यहाँ पर कोई डाउट ना रहे, आप लोगों की कॉपियाँ यूनिवर्सिटी या एग्जामिनर के पास पहुँचे तो आप कल को चैलेंज कर सको मुझे कम क्यों आया, मुझे ज्यादा क्यों आया। That is why you do not have to make any mistake here, right? Section before writing, before attempting any question, the importance of writing section on the top और इधर on left hand side is very important. More than writing any, attempting any answer, the right, uh, uh, writing section on the top becomes very important. या आप अब देखिए, अब ऐसे करोगे, देखिए क्वेश्चन आपने लिखना था पहले का, सेक्शन ए का पहले का आंसर देना, तो यह आपका अंदाज होगा। सेक्शन ऊपर लिखा रहेगा, क्वेश्चन नंबर उसके नीचे और आंसर अंडरलाइन करके फिर आप लिखेंगे वो जो सवाल है उसमें बनने वाला heading, heading of the main paragraph. मान लो आपसे पूछते हैं मुगल, कोई बच्चा हिंदी पढ़ता है या इंग्लिश या हिस्ट्री पढ़ता है, उससे पूछा जाता है कि आ, मुगल साम्राज्य के पतन की विशेष कारण बताइए या कारण बताइए मुगल साम्राज्य के पतन की। दस नंबर का सवाल है, आप हेडिंग लिख रहे हैं मुगल काल, मुगल साम्राज्य के पतन के कारण। या आपकी फिर से ब्लैक पेन से या फिर डिफरेंट कलर से लिखने वाली जो हेडिंग होगी वो ऊपर बन जाएगी। खास तौर पर जो हेडिंग होती है इनका फॉन्ट थोड़ा सा बड़ा रहेगा, अंडरलाइन रहेगा, गैप छोड़ के एंटर मार के जब आप आगे नई लाइन से लिखेंगे तो बिल्कुल साफ सुथरा नजर में आएगा। नीचे आप आंसर अपने अंदाज में लिखें जैसे लिखते हैं। एक बात और ध्यान रखना, कभी भी मुगल साम्राज्य या कोई भी आपका सवाल है, साइंस बेस्ड हो, कॉमर्स बेस्ड हो, आप यह मान के चलिए यह कॉपी एक ऐसा एग्जामिनर चेक कर रहा है, उसको आपने बताना है, यानी उस एग्जामिनर को आपने बताना मुगल साम्राज्य के पतन क्या थे। Examiner for example is new to the subject, ऐसा होता नहीं है, मैं आपको बता रहा हूं कि आपने एग्जामिनर को बताना है कि देखो मैं लिख रहा हूं कि साम्राज्य के पतन क्या थे, पतन के कारण क्या थे। यहां क्या होगा, आप सबसे पहले परिचय दोगे, कौन मुगल, कहां से आए हो, who was the founder, ये आप करीब आठ दस लाइन में समझा दीजिए। कभी भी कोई कहानी शुरू होती है, हम मूवी देखने जाते हैं तो थोड़ा बहुत एक इंट्रोडक्शन सा आने लगता है कि उसमें ये था वो था, पुरानी कहानियां, पार्ट वन पार्ट टू, तो इसी अंदाज में आप भी एक इंट्रोडक्शन लिख देंगे तो वो एक बेस तैयार हो जाता है। जैसे बेस तैयार हो गया, देखिए आगे क्या हो रहा है। आपने सबसे पहले लिखा था हेडिंग, उसमें लिखा था कि मुख्य उसका इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन के बाद मुख्य पतन के मुख्य कारण, एक दो तीन चार पांच, जितने आपके दिमाग में एग्जाम में बैठे हैं, टाइम का ध्यान रखना है, तो आपने मेन हेडिंग्स को लिखना है। कुछ भी मान लीजिए राजाओं के बीच अंतरकलह एक बन रहा है आपके, या दूरदृष्टिता का न होना दूसरा बन रहा है, तो उन हेडिंग्स को आपने लिखा। पहला हेडिंग उठा के नीचे देखिए, आप स्लाइड में ध्यान देंगे तो सब हेडिंग वन को मैंने उठा के नीचे लिखा है, यानी कि जो पांच हेडिंग है आपकी उसमें से पहली हेडिंग को उठा के विस्तार से लिखा, फिर दूसरे को उठाए फिर विस्तार से लिखा, तीसरे को उठाए विस्तार से, बस। और एट द एंड आप क्या लिखते हो, कंक्लूजन, या फिर जो रिजल्ट आ रहा है उसका चार पांच लाइन में वो खत्म हो जाता है कि उनके मुख्य कारण ये थे। इस तरीके से आपने पूरे क्वेश्चन को समराइज कर दिया। यह सभी विषयों के लिए है क्योंकि लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस हैं, ना ऑप्शनल है ना शॉर्ट आंसर है जिसमें आपको वन में से वन मार्क या फाइव में से फाइव मिल जाएगा। इसमें दस नंबर में से दस नंबर लाने के लिए आपको यह रणनीति अडॉप्ट करनी होगी। ठीक है, यहां ध्यान से देखेंगे, हमने पांच हेडिंग बनाई, पांच में से एक एक को उठा करके एक्सप्लेन करना प्रारंभ कर दिया है। सेक्शन वही है जो पहले लिखा था। जैसे ही ये सवाल का आंसर खत्म हो जाएगा उसके बाद कंक्लूजन आप लोग को लिखना होगा। बहुत बड़ा कंक्लूजन नहीं लिखते हैं, उससे यह समझ में आता है कि पूरी कहानी का निचोड़ क्या था। ठीक है, यहां पर आपको नंबर मिल रहे हैं। आप चाहें तो वहां पर एंड लिख सकते हैं या खाली एक मिड सेंटर में एक लाइन दे सकते हैं स्केल से कि यहां पर मेरे, जिससे समझ में आए कि मेरे सवाल इस उत्तर का एंड यहां पर हो गया है, यानी कि समाप्त हो गया। अब देखिए इस स्लाइड को एक बार और गौर से देखें, लगभग दो तिहाई पेज के हिस्से में, दो तिहाई हिस्से में मेरा सवाल का जवाब खत्म हुआ है, क्या मैं यहीं से अगले सवाल को आंसर लिखना शुरू कर दूं, वो भी लॉन्ग आंसर टाइप में? विद्यार्थियों यहां पर ध्यान देना, ऐसा नहीं करना है। जब भी कोई नया सवाल यदि प्रारंभ कर रहे हैं, पहला खत्म हुआ है लगभग दो तिहाई में या आधे में, तो उसको आप प्लीज टर्न ओवर या फिर नेक्स्ट करके एरो लगा के या फिर नेक्स्ट पेज से प्रारंभ करेंगे, it will be much better. क्योंकि यहां पर एग्जामिनर के लिए सहूलियत हो जाती है कि यहां पर समाप्त हुआ है तो मैं नंबर दे लूं। यहां पर किसी भी प्रकार का, अ, द्वंद्व न रहे दिमाग में कि कंटिन्यूएशन में क्या है, कहाँ खत्म हुआ है। लिमिटेड क्वेश्चंस हैं, लिमिटेड आपको मार्क्स मिलने हैं, तो आपने ध्यान रखना है कि नेक्स्ट पेज में आप मूव कर दें, बॉटम पेज से नया क्वेश्चन शुरू ना करें, पेज के बॉटम से नया शुरू ना करें। अगला देखेंगे, आप लोग और गौर करेंगे सेक्शन बी, जब ए लिखा था उसी अंदाज में आप सेक्शन ए जब लिखेंगे, सेक्शन बी जब लिखेंगे, शॉर्ट आंसर टाइप लिखना उचित रहेगा समझने वाले के लिए, एग्जामिनर के लिए कि हाँ यहां से बच्चे ने, अ, नया सवाल शुरू कर दिया। अब कुछ कमियां आप लोग की और जो हमको देखने में मिलती हैं एग्जाम की कॉपियां चेक करने में, एग्जामिनर्स को जो मिलती हैं, आपको बता दूं, क्वेश्चन का नंबर ही न होना, क्वेश्चन का नंबर, सेक्शन तो छोड़ दीजिए, क्वेश्चन का नंबर ही न होना, पहली चीज। दूसरा, कोई हेडिंग्स न होना, एक पैराग्राफ सा बना दिया गया है और उसमें भी डॉक्टर लैंग्वेज। जानते हैं डॉक्टर लैंग्वेज क्या होती है? Once upon a time there is a king B C D. जो समझ में आ रहा है उसके बारे में लिख दिया, जो क्लासरूम में दो चार चीजें दिख रही हैं उन्हीं को एक्सप्लेन कर लेंगे, यह जानते हुए कि Examination, एग्जामिन, एग्जामिनर को कुछ भी लिख दो और वो नंबर दे देगा। गलत फहमी है आपकी, ऐसा नहीं होगा। अगर आप कुछ भी लिखकर चले आएंगे तो कुछ भी नंबर नहीं आएंगे, जीरो। और यदि आप कुछ लिखें, कम लिखें, लेकिन टू the point लिखेंगे, इस अंदाज में लिखेंगे जो आपको बताया गया, इतना लिखना जरूरी नहीं है, इतना ही लिखें, बट न्यूट्रिटिव लिखें, हेल्दी लिखें, तो आपको अच्छे नंबर मिलेंगे। उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी में पेपर पैटर्न इतना आसान है, पेपर इतने आसान आते हैं। अगर आप अपने एक सेमेस्टर की पढ़ाई में अपनी किताबों को सिर्फ एक बार पलट कर देख लें, कहीं डाउट है अपने संबंधित टीचर से संपर्क कर लें, कॉलेज में आ जा, यूनिवर्सिटी खुद पहुंच जाएं, मेल कर लें, फ़ोन कर लें, व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ करके क्वेरीज कर लें, तो आप अच्छे नंबर ला सकते हैं। क्योंकि आपका ये डिग्री प्रोग्राम है, क्योंकि जब आप डिग्री कंप्लीट करके कहीं जाओगे तो आपसे पूछेंगे कहाँ से पढ़ाई की है, तो वह दिन गए कि आप कुछ भी लिख दो और चले आए, हमारे नंबर आ जाएंगे। That will not be possible now. Practical subject वाले विषयों के लिए, बच्चों के लिए अलग से इंफॉर्मेशन, हम अलग से वीडियोस बनाते रहते हैं, आप उन पर नोटिस कीजिएगा। यह वीडियो अपने साथ वालों को भी दें। आपने क्या करना है, आंसर शीट का पहला पन्ना, आंसर शीट का पहला पन्ने के बाद सेकंड पेज जब हम आंसर लिखते हैं तब ध्यान देना है, सेक्शन का ध्यान रखना है और क्वेश्चन नंबर साफ साफ लिख करके आना है। और एक क्वेश्चन के आंसर के बाद दूसरा चिपकाना नहीं है, ओवरलैप नहीं करना है। एनफ स्पेस है, जितना आपको समय मिल रहा है उसमें आप कर सकते हैं आराम से, ठीक है। और भी कोई अगर आपको डिटेल जानकारी हम लोगों से चाहिए होती है तो आप कॉलेज यूनिवर्सिटी की उस ईमेल में मेल कर सकते हैं, फ़ोन कर सकते हैं, हम आपके लिए हमेशा तत्पर हैं। Thank you students, see you again.